डुंग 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 डुंग। ठीक है, छः बजे तक के मतलब लास्ट है, पाँच बजे के आप पहले आ जाओ यहाँ पे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको।
ए नहीं
<laughs> तो कुछ इस टाइप की Location है यहाँ पे। पहले मंदिर हुआ करता था, अभी भाई ये तो गुफा जैसा एक्सपीरियंस हो गया।
वैसे करके देखो।
चेक करो, अभी हम आ गए हैं ऊपर की तरफ और ये देखो यहाँ पे चेक करो क्या हो गया।
डिंग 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 डिंग। जब आप पूरा खींचे हो ना फुल थ्रॉटल में गूज़बम्प्स आ गए।
अरे क्या बात। Welcome back to my channel, स्वागत है आपका एक और इस नए मोटो व्लॉग में। और आज हम जा रहे हैं फोटो शूट में एक बहुत अच्छी Location में। जो लोग Jabalpur के हैं वो थंबनेल देख के पहचान गए होंगे कि ये कौन सी जगह होने वाली है। और यहाँ पे भी मैं पहली बार जा रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। और Location वगैरह पूरी एक्सप्लोर करेंगे, सब चीज़ें देखेंगे वहाँ पे। तो फिलहाल मैं हूँ, अनुराग है और पीयूष भैया है जो कि अपने टी और थ्री फिफ्टी में। ऐसा कुछ प्लान नहीं था बट आज एकदम से हमारा प्लान हुआ क्योंकि टाइम जो है फिलहाल पाँच बजने वाले हैं और हम लोग हो चुके हैं काफ़ी ज़्यादा लेट। क्या होता है प्रॉपर नहीं हो पाता है, सब चीज़ें वो देखना पड़ेगा। देखो गाड़ी के अंदर से कितने सही रिएक्शन मिल रहे हैं। अभी हम रुकेंगे थोड़ा सा आगे बाईपास के पास जहाँ से हमको टर्न लेना है। आधा घंटे बचे हैं प्रॉपर उस Location को कवर करने के लिए, because time काफ़ी ज़्यादा हो गया है और हम हो गए हैं लेट। यहीं पे एक जगह रुक जाते हैं और उन लोगों का वेट करते हैं। यहाँ रुकते क्या हो गया?
आ चुके हैं मेरे को। जब आप पूरा खींचे हो ना फुल थ्रॉटल में गूज़बम्प्स आ गए।
अरे क्या बात है, क्या बात कर रहे हो गाइस। आज का मौसम चेक करो कितना बढ़िया मौसम हो रहा है और निकल गए फिलहाल। ये देखो दीपांशु भैया क्रॉस किया अपनी थ्री टेन are are से। सो मौसम जो है वो बहुत ही अच्छा हो रहा है और काफी ज्यादा मजा आने वाला है Location में। और हम लोग हो चुके हैं काफी ज्यादा लेट, अभी फटाफट पहुंचना पड़ेगा Location में। वीडियोज वगैरह थोड़ा सा कम शूट कर पाएंगे क्योंकि अंधेरा होने वाला है। देखो पाँच दस हो चुके हैं और हम लोग अभी रास्ते में ही है। अभी यहाँ से लगभग लगभग दस किलोमीटर अभी और चलना है हमको। तो अभी जो लमेटा घाट वाली रोड आती है वहां से हम लोग मुड़ गए हैं अंदर की तरफ, जो पीछे की तरफ एक कार रखी हुई है ऊपर। भेड़ाघाट बाईपास से अगला वाला जो चौराहा आता है वहीं से आपको आना पड़ता है राइट की तरफ। अगर आप तिलवारा घाट की तरफ से आ रहे हैं तो आपको लेफ्ट साइड से आना पड़ेगा। और ये वाली जो रोड है ये एकदम सीधी है जो कि जाती है भेड़ाघाट के लिए, लमेटा घाट के लिए।
घाट के लिए सीधे बोल रहा है, धुआंधार के लिए इस साइड बोल रहा है। ये बोर्ड आपको सामने की तरफ दिख जाएगा तो सीधा आपको जाना है। ये देखो यहाँ से तरफ जो है वो बेड़ा घाट जाते हैं और इस तरफ से जो है वो एक घाट पड़ता है। बहुत ही अच्छी जगह है घूमने के लिए। बस एक चीज़ का डर है कि कहीं गोप्रो और भाई गाय, ओ डर गई वो। यहाँ थोड़ा आराम से चलेंगे क्योंकि गांव वालों को डिस्टर्ब ना हो हमारे कारण। ये देखो आ चुके हैं हमारी Location में, थोड़ा सा ही आगे जाके है ये एक तरीके का ये जो है radha-कृष्ण मंदिर हुआ करता था। मुझे इतना नॉलेज तो नहीं है इस जगह के बारे में, पर बहुत अच्छी जगह है। सामने की तरफ आप देख सकते हो ब्रिज कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और ये चेक करो कितनी अच्छी Location है।
सो गाइस, जैसा कि हमेशा की तरह होता है, हमारी किस्मत इतनी खराब है कि जैसे ही हम यहाँ पे पहुंचे और पानी आने लगा। फिलहाल तो पानी रुका हुआ है, तो इस ब्लॉग को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। मतलब लाइक जैसे ही Lamheta के अंदर घुसे और पानी आने लगा। अभी भी स्लो स्लो आ रहा है, हवा चल रही है काफ़ी तेज, तो आपको विंड नॉइस आएगा तो थोड़ा सा माफ करिएगा इस वीडियो में। तो Location कुछ इस टाइप की है, मैं आपको थोड़ा थ्री सिक्सटी व्यू एक दे देता हूँ। तो कुछ इस टाइप की Location है। यहाँ पे पहले मंदिर हुआ करता था, अभी ऐसा सुनने में आया कि यहाँ की जो मूर्ति है उनको कहीं और जो उनका एक प्रॉपर एक टेम्पल बना दिया गया है। तो भी देखो आप यहाँ पे भी बना है और ये पूरी जगह है ऐसी। यहाँ पे शायद पंप हाउस है इस जगह पे, और उसके सामने जो है वो ये Location है। यहाँ यहाँ पे हमारी बाइक्स वगैरह जो है वो हमने खड़ी कर दी है। थोड़ा सा आपको अंदर का व्यू देते हैं कि कैसा है। अगर हम अंदर की तरफ चलें तो थोड़ा सा हॉरर ये होने वाला है। अगर आप आ रहे हो इस जगह को विजिट करने तो आप बिफोर फाइव पी एम आइएगा यहाँ पे। तो थोड़ा सा अंदर की तरफ आपको ले चलता हूँ, तो मैं सामने से एक बार आपको व्यू दिखाता हूँ। देख सकते हो ऐसे कुछ पिलर्स हैं यहाँ पे, और ये दीपांशु भी अपने। हेलो। सो, इस टाइप की कुछ Location है। और अगर आप पीछे की तरफ की यहाँ की बात करें तो देखो यहाँ से सामने की तरफ जो थी वो थी एंट्रेंस, और यहाँ पे भी जगहें हैं, यहाँ पे भी जगह है। यहाँ पे मैं फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ इसलिए मुझे इतना डिटेल वगैरह में पता नहीं है, तो एक बार और अंदर थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। कंडीशन इस साइड भी है, शायद यहाँ पे ये स्ट्रक्चर जो है वो गिर चुका था, तो यहाँ पे लोगों ने ऐसी सीढ़ियाँ जैसी बना दी यहाँ से ऊपर चढ़ने के लिए। और अभी थोड़ा सा ऊपर जाके भी देखते हैं। ऐसी कुछ जगह यहाँ पे भी एक टेम्पल है, और लाइक ये जो है ऐसा दोनों साइड बना है, ये कुछ किसी चीज़ का तो होगा। यहाँ पीछे की तरफ आप देख सकते हैं माँ नर्मदा है, जस्ट थोड़ा ही पीछे भी ऊपर चल के आपको प्रॉपर व्यू दिखाएंगे। इस टाइप का कुछ टेम्पल है एंड यहाँ पे काफ़ी सारे पिलर्स बने हैं। मेन टेम्पल जो है वो है आगे की तरफ, अभी ऊपर से जाके देखेंगे। एकदम से हवा जो है वो काफ़ी तेज चालू हो गई। यहाँ पे प्रतीक भैया जो अपना शूट चालू कर दिए सामने की तरफ भी टेम्पल है। पीछे की तरफ आप देख सकते हो नर्मदा जी जो है वो साफ दिख रही है। ऊपर जाके देखते हैं भाई, ये तो गुफा जैसा एक्सपीरियंस हो गया। यहाँ से सीधे जाते हैं। अच्छा ये तो वही जगह आ गई जहाँ पे ये टूटा हुआ था।
चलते हुए आओ सामने से।
ठीक है, बस बस ये देखो भाई, ये वॉल में चढ़ चुके हैं ऊपर की तरफ। ठीक है, आ रहे हैं फिलहाल आगे। Location है यार, ये देखो सामने की तरफ बहुत बढ़िया Location है। ये आपको सामने दिख रहा होगा, यहाँ पे नर्मदा जी हैं और ये टेम्पल है। अभी थोड़ा सा आगे भी चल के देखते हैं। यहाँ पे यहाँ पे दीपांशु भैया का अपना शूट चालू होते हुए, यो थोड़ा सा लेट होगा इसलिए हम सोचे फटाफट पहले ये जो जगह है उसको कवर कर लेते हैं। आगे की तरफ चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि कैसा है यहाँ पे। तो अगर हम आगे की तरफ जाते हैं तो ये चेक करो, यहाँ पे ऐसी वॉल है। एक फोटो, ओ वीडियो, ग्रेट,
कोलैब कर देना भाई।
डन। सबसे बड़ा टेम्पल यहाँ पे यही है। और यहाँ से अपन ऊपर की तरफ चले तो बेसिकली ये जो है ये जगह थोड़ी सी खंडर हो चुकी है, मतलब बोल सकते हैं। पीछे की तरफ भी एक और टेम्पल है, ये देखो सामने, ये आपको दिखेगा यहाँ पे जस्ट सामने। तो ऐसी कुछ जगह है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी जगह है, बहुत अच्छा लगा मतलब यहाँ आके। और आज का जो Location है वो बहुत अच्छी है हमारी, आज की जो Location है बहुत अच्छी है। पीछे की तरफ एक बार आपको व्यू दिखाऊँ यहाँ से, तो नेक्स्ट टाइम जब आएंगे, जब प्रॉपर टाइम से आएंगे तो अब यहाँ पे पूरा एक्सप्लोर भी करेंगे, आगे पीछे देखते हैं यहाँ पे और भी क्या चीज़ें हैं। फिलहाल यहाँ पे ब्रिज का कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो सामने की तरफ जो है क्रेन्स वगैरह लगी है। अब देखो ब्रिज कैसा बनाया जाता है, यहाँ से दूर से दिख रहा है पूरा। वहाँ पे भी अगर नेक्स्ट टाइम देंगे, क्योंकि अभी होने वाला है अंधेरा बहुत ही जल्द, तो फटाफट फोटोशूट वगैरह भी करना है। नीचे की तरफ घाट है, आ, पीछे की तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे डुंग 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 डुंग, ये देखो, ये ये लड़का कभी नहीं सुधरने वाला। ये तो फिलहाल अभी हमारा शूट कंप्लीट कर लेते हैं बाइक वाला, क्योंकि मेनली उसी के लिए आए थे और हमने सोचा आप लोगों को जो है वो Location दिखा दी जाए। बहुत अच्छी Location है, यहाँ पे आते रहेंगे शूट वगैरह करने और बैठने के लिए यह बहुत अच्छी जगह है। आओ फैमिली के साथ आओ, बिल्कुल घूम सकते हो। पर पाँच बजे के छः बजे तक के मतलब लास्ट है, पाँच बजे के आप पहले आ जाओ यहाँ पे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको घूमने में, क्योंकि एक तरीके से खंडर है फिलहाल और यहाँ पे रिस्क हो सकता है इंसेक्ट्स एंड जानवर वगैरह का। मुझे पर्सनली ऐसी Location जो है बहुत ज़्यादा पसंद है। देखो पीछे भाईचारा, ये देखो भाईचारा ऑन टॉप, इसको फेंक दो नीचे यहाँ से।
ए नहीं
<laughs> आपको आना है तो आप आ सकते हो। Jabalpur से अप्रॉक्स ये होगी eight to ten kilometres approx बोल सकते हैं। लमेटा जो लोग आते हैं लमेटा घाट वगैरह, उनके लिए तो ये पास में ही है, मतलब उनके गाँव में है। गाइस शूट जैसे ही चालू होने वाला था बाइक्स के साथ, और ये देखो पानी आने लगा है यहाँ पे और गिर ही रहा है। तो आ, वैसे ये वाला कैमरा जो है वाटरप्रूफ नहीं है क्योंकि वगैरह एक्सटर्नल लगा दिए हैं, तो ये वाला जो मेन कैमरा है इसको रख देते हैं अंदर, और गोप्रो तो वैसे ही हमारा लगा हुआ है, तो फटाफट करते हैं बाइक वाला शूट। Location आपको मैंने दिखा दिया हूँ, ये देखो पीछे की तरफ बहुत अच्छी Location है यहाँ पे और काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है यहाँ पे। एक लोकल भाई ने हमको बताया कि जो यहाँ का मेन मंदिर था वो सामने की तरफ शिफ्ट कर दिया गया है। जो व्हाइट कलर का आपको सामने की तरफ दिख रहा होगा वह है मंदिर सामने, और ये वाला जो है मंदिर यहाँ से जो मूर्ति है वो वहाँ पर ले जा दी गई है। अब ये बन चुका है खंडर।
फैन बेस बन रहा है भाई।
उनका अलग फैन बेस है भैया, क्या समझ रहे हो। तो गाइस हम लोग का शूट जो है वो हो गया है कंप्लीट और फिलहाल हमारे पीछे बैठे हैं अनुराग भाई और पीयूष भैया वहाँ से गाड़ी निकाल रहे हैं और अब जा रहे हैं घर की तरफ। इस वीडियो को करते हैं यह, अगर आपको Location पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।